चलिए दोस्तों, मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूँ Assignment problem का। ठीक है दोस्तों, ये दे रखे हैं एलिमेंट, ये A B C first second third, ये ने जॉब समझ लो, वैकेंसी समझ लो, ये कंपनी समझ लो, अलग अलग जाते हैं लोग कहाँ कहाँ जॉब करने के लिए। तो हमें मिनिमम डिस्टेंस देखनी होती है। क्या देखनी होती है? Minimum distance. आइए इसे सॉल्व करने का तरीका क्या होता है। स्टेप फर्स्ट, स्टेप फर्स्ट में दोस्तों जो रो में सबसे छोटा एलिमेंट होता है उसको अपनी रो में से माइनस करते हैं। जैसे सबसे छोटा इसमें क्या है, फाइव है, तो माइनस करिए जीरो टू, यहाँ कितना बचेगा फोर, यहाँ फाइव। सबसे छोटा टू है, जीरो फोर थ्री टू, सबसे छोटा थ्री है जीरो सिक्स फोर थ्री, सबसे छोटा फोर है जीरो वन टू फाइव। दोस्तों स्टेप सेकंड में अब कॉलम में जो छोटा एलिमेंट होता है उसे सब में से माइनस करते हैं। जैसे यहाँ तो पहली कॉलम में तो सब जीरो जीरो है, जीरो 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 जीरो, इसमें वन सबसे छोटा है तो माइनस करिए, यहाँ बचेगा वन थ्री फाइव और जीरो। यहाँ टू सबसे छोटा है तो यहाँ टू वन टू जीरो, यहाँ सबसे छोटा टू है तो इधर थ्री जीरो वन और थ्री। चलिए दोस्तों अब हम घर बनाने की कोशिश करते हैं, देखते हैं घर बनता है कि नहीं। सपोज करिए अगर मैंने यहाँ घर बना लिया तो इसमें घर नहीं बनेगा, अगर यहाँ घर बना लिया तो यहाँ नहीं बनेगा। जैसे मैंने इसको घर बना लिया तो ये रो मुझे काटनी पड़ेगी। कहने का मतलब ये है एक रो या एक कॉलम में आप एक ही घर बना सकते हैं। आइए तो इसमें बनना ही नहीं बन रहा है, ये बनाने के बाद यहाँ नहीं बन रहा तो इसमें नहीं बनेगा। तो आइए लाइन खींचते हैं। अब दोस्तों लाइन खींचने का तरीका क्या है ये देख लीजिए। लाइन खींचने का तरीका ये होता है कि ये अगर चार बाई चार का मैट्रिक्स है तो आप चार से ज़्यादा लाइन नहीं खींच सकते, ठीक है। और जिस एक लाइन खींचने में मैक्सिमम जीरो कटनी चाहिए, ये नहीं है कि एक ही जीरो कट रही है फिर जगह जगह लाइन खींचे, ऐसी लाइन खींचो ज़्यादा से ज़्यादा जीरो कटनी चाहिए। अब जो मिनिमम एलिमेंट होता है उसे देखते हैं, जैसे यहाँ वन है तो जो मिनिमम एलिमेंट है इसे हर एलिमेंट में से माइनस करेंगे, बट जो रो पर आ रहा है, लाइन पर आ रहा है, उसमें कोई चेंज नहीं होगी, और जो क्रॉस पे आ रहा है वो एलिमेंट क्रॉस पे है तो प्लस होगा, लाइन पर चेंज नहीं होगी और बाकी में से वो माइनस होगा। जैसे ये लाइन पर है, इस पर कोई फर्क नहीं है। जीरो यहाँ क्रॉस है तो वन ये यहाँ प्लस हो जाएगा, इस पर यहाँ कोई फर्क नहीं है, इस पर ये प्लस हो जाएगा। यहाँ जीरो, यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ फोर, यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ वन, यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वन जीरो। दोस्तों यहाँ टू जीरो जीरो और थ्री का थ्री रहेगा क्योंकि लाइन पर है। अब देखते हैं हमारे घर बनते हैं या नहीं। सपोज करिए चलिए मैंने इसे घर बना लिया तो ये कट गया और ये कट गया। सपोज करो मैंने अगर ये घर बना लिया तो ये कट गया। अगर मैंने ये घर बना लिया तो और कोई है नहीं, एक यहाँ, ये तो बहुत आसान घर बन गया फर्स्ट क्लास। तो देखिए दोस्तों यहाँ ऊपर जाके देखेंगे आप, ए का कैमे नंबर पे आया है, कटा है, घर बना है यहाँ दूसरे नंबर पे। तो ए का जो दूसरे नंबर का है वो क्या है, पहले मैं यहाँ लिखे देता हूँ। ए का सेकंड आया है और बी का कौन सा है, फोर्थ, और सी का फर्स्ट और डी का थर्ड। अब ए का सेकंड ऊपर क्वेश्चन में हो सकते हैं, ए का सेकंड क्या है बोलिए, ए का सेकंड सेवन है, बी का फोर्थ फोर है, सी का फर्स्ट क्या है थ्री है और डी का थर्ड क्या है सिक्स है। इनको प्लस कर देते हैं, कितने हो गए, छः और तीन नौ, नौ और चार तेरह, तेरह और सात ट्वेंटी। तो इसका आंसर कितना आया दोस्तों, ट्वेंटी। चलिए अब आपको हम नेक्स्ट एग्जाम्पल बताते हैं। सेकंड एग्जाम्पल देखिए, इसमें भी वही है, रो का जो स्मॉल एलिमेंट होता है उस पूरी रो में से उसे माइनस करते हैं पहले स्टेप में। तो यहाँ वन सब में से माइनस करोगे तो क्या बचेगा, वन एट वन सिक्स और जीरो। यहाँ माइनस करोगे तो बचेगा five seven six five zero. यहाँ करोगे तो three five four two zero. यहाँ करोगे तो आप three one six two zero. यहाँ करेंगे आप थ्री टू एट फोर जीरो। दोस्तों अब सेकंड स्टेप में कॉलम में करना होता है, वन सबसे छोटा है तो ये जीरो चलिए सेकंड स्टेप में क्या करते हैं, अब हम कॉलम देखते हैं। तो वन सबसे छोटा, वन को माइनस करेंगे तो यहाँ zero four two two two, इसमें भी वन छोटा है तो यहाँ कितना बचेगा, seven six four zero one. यहाँ सबसे छोटा वन है, जीरो फाइव टू फाइव, नहीं वन को माइनस करेंगे जीरो फाइव, यहाँ थ्री बचेगा, सॉरी थ्री फाइव सेवन। यहाँ सबसे छोटा टू है तो यहाँ four three zero zero two, और ये already zero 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 zero. अब दो स्टेप रो और कॉलम दोनों करने के बाद अब हम घर बनाते हैं। सपोज करिए मैंने घर बना दिया यहाँ पर, तो ये जीरो कट गई, इसमें अब घर नहीं बनेगा, इसलिए हम घर नहीं बना सकते। तो वही लाइन वाली क्रिया करिए, ज़्यादा से ज़्यादा जीरो कटनी चाहिए। देखिए मैंने कितनी जीरो काट दी एक लाइन में, और यहाँ दो जीरो हैं और इधर भी दो जीरो हैं। चलिए दो जीरो कट गई एक साथ, और ये भी दो जीरो कट जाएंगी एक साथ, कोई जीरो बची, एक जीरो बच रही है। चलिए इसको भी काट देते हैं। यहाँ वन है दोस्तों, ध्यान रखना वन है। अब क्या करते हैं, और तो कोई जीरो बची नहीं है, मिनिमम जो एलिमेंट होता है उसको माइनस करेंगे, लाइन पर कोई चेंज नहीं आएगा, और जो क्रॉस वाली जगह है उनमें वो प्लस हो जाएगा। जैसे छोटा ढूंढिए, ये टू है, अब टू सब में से माइनस होगा, तो यहाँ जो जीरो है इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ कितना रह जाएगा, टू जीरो जीरो जीरो। यहाँ सेवन है और ये क्रॉस पर है तो यहाँ कितना हो जाएगा, nine six four zero one. यहाँ चलिए दोस्तों, इसमें जो मिनिमम एलिमेंट था वो टू मैंने माइनस किया, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ टू जीरो जीरो जीरो, इसमें मैंने क्या देखा, मिनिमम एलिमेंट यहाँ सेवन पे नाइन हो जाएगा, इस पे कोई फर्क नहीं, कोई फर्क नहीं, जीरो वन। यहाँ इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा दोस्तों। यहाँ थ्री बचा, यहाँ वन बचेगा, यहाँ थ्री और यहाँ कितना बचेगा, फाइव। यहाँ क्रॉस पर है तो कितना हो जाएगा, six three zero zero two. यहाँ कितना हो जाएगा दोस्तों, टू हो जाएगा, क्रॉस पर है two zero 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 zero.
चलिए दोस्तों फिर घर बनाने की कोशिश करते हैं। अब हम देखते हैं किसी एक कॉलम में एक ही जीरो हो, जैसे ये जीरो है तो मैं पहले यही घर बना के देखता हूँ बनता है कि नहीं। दूसरी जीरो देखते हैं, इसमें भी एक ही है कॉलम में, ये मैंने घर बना दिया, बन जाएगा, ठीक है, नहीं कोई बात नहीं। तो यहाँ घर नहीं बना सकते और इसकी सीध में यहाँ घर नहीं बना सकते। इस कॉलम में चलो मैंने यहाँ घर बना लिया तो यहाँ नहीं बना सकते। अब इसमें चलिए यहाँ भी नहीं बना सकते। अब अगर मैं इसमें यहाँ जीरो बना दूं तो यहाँ नहीं बना सकते और कहीं नहीं। तो एक ये बची यहाँ, अरे वाह, ये तो हल हो गया, आ गया। तो हमने क्या देखा, हर रो या कॉलम में एक एक ही घर है। तो यहाँ ए का क्या है दोस्तों, थर्ड, बी का कौन सा है दोस्तों, फिफ्थ, सी का फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, और डी का, डी का कौन सा है, सेकंड, और ई का दोस्तों फर्स्ट। यही आंसर है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल बता, चलिए दोस्तों मैं नेक्स्ट एग्जाम्पल बता रहा हूं। वैसे ये विज्ञान बोध प्रकाशन की जो बुक है उसमें क्वेश्चन नंबर 17 है। चलिए हमने क्या देखा, ये रेक्टेंगल है। Assignment problem में स्क्वायर होना चाहिए, रो और कॉलम बराबर बराबर होनी चाहिए। ये एक रेक्टेंगल है, 1 2 3 4 5 6 है और इधर 1 2 3 4 5, तो जो कॉलम है वो 6 है और रो 5 है, उसे की अनवेस्ट कहलाएगा। बेस्ट बनाने के लिए हम यहाँ 0 0 लगा लेते हैं। कोई शक? बस अब वही नियम है। फर्स्ट स्टेप में दोस्तों क्या करेंगे, जो मिनिमम एलिमेंट है उसे सब में से माइनस करेंगे। देखिए मिनिमम एलिमेंट यहाँ क्या है, 8 है, तो यहाँ माइनस करेंगे तो कितना बचा, 4 2, यहाँ 7, यहाँ कितना बचा दोस्तों 14, 10 और 0। इसमें मिनिमम एलिमेंट क्या है ढूंढो, 10 है, तो 0 8 15 5 6 और 2। इसमें मिनिमम एलिमेंट हमें 3 दिखाई दे रहा है, तो यहाँ कितना बचा, 8 7 0 5 2 6। इसमें मिनिमम एलिमेंट दोस्तों 6 है, तो 0 8 4 7 7 और 6। इसमें मिनिमम एलिमेंट हमें दिखाई दिया 7 है दोस्तों, तो क्या बचेगा यहाँ, 1 5 4 0 6 और 3, ये 0 0 है।
यहां तक दोस्तों किसी को कोई परेशानी बोलिए। इसके बाद हम घर बनाने की कोशिश करते हैं, देखते हैं घर बनता है या नहीं बनता। चलिए मैं शॉर्ट में बताता हूं। अगर मैंने इसमें यहाँ जीरो बना लिया, ये घर बना लिया, इसमें यहाँ ये घर बना लिया, इसमें यहाँ, तो यहाँ इसमें घर नहीं बनेगा। अगर आप इसमें घर बना लेते हैं तो इस कॉलम रो में घर नहीं बन सकता। ठीक है, सपोज करो मैंने यहाँ में ये घर बना लिया तो ये तो कट गई सामने की, तो इसमें घर आप नहीं बना पाओगे। चलिए तो अब लाइन खींचते हैं। ज्यादा जीरो कटनी चाहिए और यहाँ क्या जीरो है, दो जीरो, चलो यूं ही खींच दीजिए। यहाँ दोस्तों वन है, ये ध्यान रखना इसके पास। और जीरो कितनी और कहाँ है, एक जीरो ये यूं काट दें या यूं यूं कट जाएगी। एक जीरो ये है दोस्तों, तो इसे काट सकते हैं आप, यूं काटो चाहे यूं काट दो। चलिए दोस्तों क्या देखते हैं, हमें एक ही जीरो मालूम, एक जीरो ये भी है अभी हमारी, तो इसे यूं काट दो। एक जीरो अब हमारे पास एक बची है जीरो, ये रही यहाँ। इसे काटने के लिए क्या करें, इसे भी यूं ही काट दो। चलो ये ध्यान रखना है कि रो और कॉलम में जितनी बाई मैट्रिक्स होता उससे ज़्यादा लाइन आप नहीं खींच सकते। जैसे कि मैंने ये सिक्स बाई सिक्स का बना लिया तो one two three four five line खींची है। चलिए दोस्तों आगे की क्रिया कार्रवाई करते हैं। चलिए दोस्तों अब आगे देखते हैं कौन सा स्मॉल एलिमेंट बचा है इसमें। सब जीरो बन गई, हमने देखा कोई भी अब जीरो इसमें नहीं बची है। अब इसमें जो छोटा एलिमेंट होगा उसे माइनस करेंगे, वही कहानी है पहली तरह ही, क्रॉस पे प्लस करेंगे, लाइन पर चेंज नहीं करेंगे और जो खाली स्थान पर जो एलिमेंट बचे उनमें से माइनस करेंगे। हमने क्या देखा, स्मॉल एलिमेंट टू है, तो यहां से शुरू करेंगे। ये क्रॉस पे ये फोर लिखा हुआ है तो यहाँ कितना हो जाएगा बोलो, सिक्स, ये जीरो, ये एट, ये जीरो, ये वन और यहाँ दोस्तों टू हो जाएगा। इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। टू सिक्स, यहाँ फाइव सिक्स थ्री, इस जीरो पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ सेवन है दोस्तों, तो टू करेंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा नाइन, यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिफ्टीन जीरो, ये जीरो है क्या है, जीरो फोर फोर और इस पर टू हो जाएगा। यहाँ पे सिक्सटीन हो जाएगा दोस्तों, ये फाइव फाइव सेवन जीरो और यहाँ टू हो जाएगा, प्लस हो जाएगा ना। यहाँ ten four zero five four zero, यहाँ जीरो पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, zero four four one zero. चलिए दोस्तों अब जीरो बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये मैं यहाँ जीरो शुरू करता हूँ कहानी, यहाँ से चलो शुरू करते हैं। अगर मैं इसे जीरो बना दूँ तो यहाँ जीरो नहीं बनेगा और ये भी नहीं बनेगा। अब दूसरे कॉलम में अगर मैं ये जीरो बना देता हूँ तो ये भी जीरो नहीं बनेगा और ये भी जीरो नहीं बनेगा। तीसरे कॉलम में अगर मैं ये बनाता हूँ जीरो तो दोस्तों ये नहीं बनेगा। अब इसमें कोई जीरो नहीं बन सकता, देख लीजिए। तो इसके लिए फिर लाइन खींचेंगे आप, ठीक है, फिर क्रॉस करेंगे। चलिए दोस्तों फिर यहाँ में ये मैंने लाइन कट कर दी है। अब फिर देखते हैं वही कहानी फिर होती है कि जो स्मॉल एलिमेंट है उसको सब में से माइनस कर देखते हैं स्मॉल एलिमेंट हमारा क्या बचा है दोबारा, फिर दो बचा है। चलिए यहाँ फिर लाइन खींचिए आप, यहाँ लाइन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जीरो सिक्स जीरो, यहाँ टेन हो जाएगा दोस्तों, यहाँ ये जीरो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ लाइन पर क्रॉस पर है तो ये क्या होगा थ्री, और यहाँ भी क्रॉस पर है तो यहाँ क्या हो जाएगा फोर। यहाँ दोस्तों टू की जगह पे क्या हो जाएगा जीरो, अब ये फोर, लाइन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा फाइव, और यहाँ फोर, यहाँ थ्री, यहाँ जीरो, यहाँ seven thirteen zero two four और टू, यहाँ फिर fourteen three five five zero two, यहाँ टेन एट रह जाएगा, यहाँ सॉरी एट, यहाँ टू जीरो थ्री, और यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों रह जाएगा आपका फोर का फोर ही फोर और ये जीरो, यहाँ जीरो जीरो, ये क्रॉस पर आ रहा है तो यहाँ कितना हो जाएगा सिक्स, जीरो है ये तो यहाँ जी टू हो जाएगा दोस्तों, जीरो है और ये टू, ये क्रॉस पर थ्री हो जाएगा और यहाँ टू। चलिए फिर आप जीरो बनाने की कोशिश करते हैं। जैसे कि इस कॉलम में एक ही जीरो है तो मैंने एक तो ये बना लिया, एक ये बना लिया, यहाँ नहीं बन सकता तो यहाँ मैंने घर बना दिया, यहाँ घर बना दिया, यहाँ घर बना दिया, और इस कॉलम इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें हो गया, इसमें हो गया, इसमें, और दोस्तों यहाँ घर बन गया। अब हमने क्या देखा, ये ए का सेकंड पार्ट और बी का सिक्स पार्ट, सी का थर्ड, डी का फर्स्ट और ई का फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ और एफ का first second third fourth fifth part. दोस्तों ये चेंज भी आ जाते हैं आंसर, कौन किस हिसाब से घर बनाता है, लेकिन बस शर्त ये होती है एक रो में एक ही घर बन सकता है, रो या कॉलम में, तो ये आंसर चेंज भी हो जाते हैं। ठीक है, थैंक यू, नमस्ते।